हेलो नमस्कार, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात दोस्तों, MPS Motivators में आप लोगों का स्वागत है। तो दोस्तों एक टॉपिक लेकर के आए हैं, आज हम लोग पढ़ेंगे फिजिक्स के बारे में कि Force क्या होता है। पहले हम लोग Force के बारे में समझेंगे, Force क्या होता है और Force हम लोग कहाँ पे अप्लाई करते हैं। उसके बाद देखेंगे हम लोग न्यूटन्स के बारे में पढ़ेंगे, न्यूटन्स के कितने लॉ थे, एक एक करके हम लोग पढ़ेंगे। तो दोस्तों पहले हम लोग पढ़ते हैं Force के बारे में। Force में, Force में यहाँ पे लिखा हुआ है पुश और pull on an object is called force. यानी कहने का मतलब है कोई भी ऑब्जेक्ट है उसमें क्या करते हैं, या उसको पुश करते हैं या पुल करते हैं, या उसको धक्का देते हैं या उसको खींचते हैं, तो उसी को क्या कहते हैं, Force कहते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल के थ्रू ले लीजिए, कोई गाड़ी है, गाड़ी को क्या करते हैं, धक्का देते हैं, या कोई भी एक ऑब्जेक्ट ले लीजिए उसको क्या करते हैं, या धक्का देते हैं या उसको खींचते हैं, या उसको पुल करते हैं या उसको पुश करते हैं। तो दोस्तों Force समझ में आ गया होगा और Force का जो एग्जाम्पल बताया है वो भी समझ में आ गया होगा। अब नेक्स्ट इसके आगे हम लोग पढ़ेंगे न्यूटन्स के लॉ के बारे में कि न्यूटन्स के कितने लॉ थे। तो दोस्तों न्यूटन्स के तीन लॉ थे, एक एक लॉ करके हम लोग समझते हैं। न्यूटन्स में पहला लॉ यह होता है कि कोई भी ऑब्जेक्ट तब तक वो रेस्ट में रहेगा जब तक उस पर कोई बाहरी Force न लगे। यानी कि कहने का मतलब है कोई भी ऑब्जेक्ट क्या है, रेस्ट में है, इस पे हम Force लगाएंगे तो क्या होगा, ये मोशन में आ जाएगा। जैसे कि एग्जाम्पल के साथ हम लोग समझते हैं, कोई भी व्यक्ति गाड़ी में बैठा हुआ रहता है, अचानक गाड़ी को क्या करते हैं, स्पीड में मोशन में ला देते हैं, स्पीड कर देते हैं, तो क्या होता है, व्यक्ति पीछे की तरफ झुक जाता है अचानक। इसी प्रकार मोशन में है गाड़ी और उसको क्या करते हैं, एक बैग रेस्ट में लाते हैं, एक बैग ब्रेक लगाते हैं, तो उस गाड़ी में जो व्यक्ति बैठा हुआ है, यात्री बैठा हुआ है, क्या होता है, आगे की तरफ झुक जाता है। तो ये क्या है, न्यूटन्स का फर्स्ट लॉ है। एक और एग्जाम्पल के साथ हम लोग समझते हैं। देखते होइएगा ठंड के मौसम में एक व्यक्ति गद्दा को पकड़ आता है और उस पर क्या करता है, लाठी से मारता है, तो क्या होता है, उससे जो धूल कण होते हैं वो क्या होता है, गद्दा से झड़ जाता है।
एक और एग्जाम्पल बताते हैं फर्स्ट लॉ का। देखते होइएगा ब्रिज पर फल फड़ा हुआ रहता है और उसको क्या करते हैं, उसके डाली के जब हिलाते हैं, उसके डाली को जब मोशन में लाते हैं तो क्या होता है, उससे फल गिरना स्टार्ट हो जाता है। तो ये भी कौन सा लॉ है, ये भी न्यूटन्स का फर्स्ट लॉ है। एक और एग्जाम्पल बताते हैं, किसी भी कांच में, शीशा में क्या करते हैं, एक गोली मारते हैं तो क्या होता है, शीशा में छोटा सा एक छिद्र हो जाता है। अगर उसमें हम एक पत्थर का टुकड़ा मारते हैं तो क्या होता है, शीशा टूट जाता है। एक तो यही क्या था, न्यूटन्स का फर्स्ट लॉ था। अब हम लोग सेकेंड लॉ देखते हैं कि न्यूटन्स का सेकेंड लॉ में क्या होता है। तो दोस्तों न्यूटन्स का सेकेंड लॉ में एक्सेलेरेशन उत्पन्न होता है, यानी कि हम लोग क्या एक्सेलेरेशन को प्रेजेंट करते हैं। जैसे कि देखते होइएगा, कोई व्यक्ति अगर जंप करता है, जंप करता है तो देखिएगा नीचे पे अगर गद्दा रखा हुआ है या मिट्टी रखा हुआ है तो क्या होता है, उसको चोट नहीं लगता है। अगर वही सीमेंट के फर्श पे अगर उसको जंप कराया जाए या उसको कुदाया जाए तो क्या होता है, उसको पैर में चोट लग जाता है। ठीक इसी प्रकार देखते होइएगा, तालाब में स्नान करते हुए व्यक्ति ऊपर से कूदता है तालाब में, तो क्या होता है, वो जितना स्पीड से तालाब में कूदता है, जिस मोशन से, उतना ही मोशन से क्या होता है, तालाब के अंदर जाता है। तो वहां पर भी क्या होता है, एक्सेलेरेशन उत्पन्न होता है। अगर वही व्यक्ति अगर सीमेंट के फर्श पे कूदेगा तो क्या होगा, उसको पैर में अधिक से अधिक चोट लग सकता है। तो दोस्तों ये सब नियम क्या था, न्यूटन का सेकेंड लॉ था। एक और लॉ देखते हैं हम लोग, थर्ड लॉ है न्यूटन्स का। तो दोस्तों न्यूटन्स का थर्ड लॉ में क्या होता है ये हम लोग समझते हैं। उसमें एक्शन रिएक्शन होता है, यानी कि कहने का मतलब है क्रिया प्रतिक्रिया होती है। जैसे कि एग्जाम्पल के साथ हम लोग समझ सकते हैं कि कोई व्यक्ति का देखते हुए अगर जब बंदूक चलाता है तो क्या करता है, बंदूक जब गोली निकलती है बंदूक से तो पीछे की तरफ झटका देती है। यानी कहने का मतलब है एक तो एक्शन हो रहा है और रिएक्शन भी हो रहा है, बंदूक आ, उसका गोली आगे की तरफ जा रही है और बंदूक पीछे की तरफ झटका मार रही है। उसी प्रकार एक और एग्जाम्पल है, देखते हुए यह कुएं से पानी निकालता हुआ व्यक्ति अगर उसका रस्सी अगर टूट जाता है तो क्या होता है, व्यक्ति पीछे की तरफ गिर जाता है। यह भी क्या हुआ, एक्शन रिएक्शन हुआ, क्रिया, क्रिया प्रतिक्रिया होती है।
एक और एग्जाम्पल देखते हैं, नदी के तट पर लगा हुआ नाव, अगर उससे व्यक्ति जंप करता है तो क्या होता है, नाव पीछे की तरफ जाता है और व्यक्ति आगे की तरफ जाता है। तो ये भी क्या होता है, ये भी एक्शन रिएक्शन क्रिया होता है। तो दोस्तों यही था, Force पढ़े हम लोग, न्यूटन्स का लॉ पढ़े, फर्स्ट लॉ, सेकंड लॉ और थर्ड लॉ। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट कीजिएगा और लाइक कर दीजिएगा ताकि नए वीडियो आप तक पहुंचता रहे। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। जय हिंद।